अब देखें ये वाला सवाल हम कैसे करेंगे तो सबसे पहले आप देख सकते हैं 5 की उपपर दो ट्रम्स है ना पावर्स में इसका मजब है आप इन दोनुद ट्रम्स को पावर्स की अलग-अलग अब बेस 5 पर लिख सकते हैं यानिके हम जो आपका एक प्रोड़क्ट रूल है मल्टिप्लिकेशन का जो आप जिसे आप लॉफ एक्पोनेंट्स भी कहते हैं उसको हम रिवर्स कर रहे हैं यानिके हम इसको ऐसे लिख रहे हैं 5 की पावर एक्स मल्टिप्ला यह डॉट का आफ इदर भी बेस फाइव है इदर बीडिपार मुटिप्लाइग फॉर्म में इदर पावर क्या बनेगा एक्स प्लस वन बनेगा तो हम इन स्कों क्या किया है उल्टा किया है जैसे अगर कई लिखा वाओ एक्स इसको आपसिक जिख जवाब देखे नो मगर जवाब छोट आधा कि देखो बेसिस सेम है इसली फावर्स को क्या करेंगे एड करेंगे और यह यह 2 प्लस 4 क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा तो अब अगर हमें कोई लिखकर देता है 2 प्लस 4 तो क्या हम इसको वापस ऐसी नहीं लिख सकते एक्स स्क्वाइर इंटू एक्स पावर 4 बस यही काम हमने यहां किया है ऐसी इधर भी 5 की दोर्मों पावर्स को उठा कर हम अलग अलग 5 पे लिख देते हैं जितनी भी पावर्स अगर 10 पावर्स होना उपर प्लस माइनस फॉर्म में तो आप 10 की 10 पावर्स को 10 की 10 बेसिस दे सकते हैं तो प्लस साइन के बाद 5 की पावर 2 मल्टिप्लाइंग फॉर्म में 5 की पावर माइनस एक्स फाइफ का क्यूब आप जानते क्या होता है 125 और आगया आगया प्लस बाद राइट अच्छा अब यह जो 5 आपको पता उपर पावर्स लिखते नहीं है तो यहां पर मै 5 लिख रहा हूं और मल्टिप्लाइंग फॉर्म में 5 की पावर एक्स एर्र लिख रहा हूं ठीक है फिर प्लस साइन के बाद 5 का स्कॉरर क्या होता है 25 यहां 25 लिख रहा हूं और डिनॉमिनेटर में मैं इस 5 को नीचे लिके जा रहा हूं परपस क्या है नीचे लिके जाने क कि आपको पता है, whenever you shift the base from numerator to denominator or from denominator to numerator the sign of its power will always be changed power का sign तब्दील हो जाता है so to make this power positive we have to shift this base from numerator to denominator तो यहाँ 5 cube जो पर power minus x है यह नीचे अगर क्या हो जाएगी 5 की power plus x अब यह power plus में हो गई तो जब भी कोई power denominator से numerator में जाती है numerator से denominator में जाती है याज रखीगा उसकी जो sign है वो तब्दील हो जाती है और यह क्या हो जाएगा 100 and 26 now we have to avoid this denominator मुझे इस denominator को remove करना है एक तरीका LC menu में एक और तरीका इसी से पूर इक्वेशन को multiply कर वा दी है तो multiply by 5 raise to the power x तो देके जब इदर 5 की power x इस इसको मैं इस्टर बेस्ट आपको लिख़र दिखाजे ताहूं नेने कि पर्स इसको मैं फाइपाब सब्सक्रद फाइब इसे भी मंटिबाम इखिया h चीक teak प्रस टांर के बार 25 ओंटि-फाइब ओन्राइब इससे भी मंटिपलाव इख Install लिखाजं और शुमा त्वाब शुष्वान फाइब सनकर की मंरे द civilization x एक्स प्लस एक्सक्स तो फाइब इं टू फाइब फाइब की पावर तु एक्स और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं तो आप उसको थृजी लिख सकते हैं तो कि हम इसको 8 का और इसको नहीं लिख सकते हैं और आपको पता है ब्रैक्ट के इंदर वाली पावर से क्या होती है तो अगर आप 2X से मटिप्ला के बाएं तो वड़ी तो बनेगा 2X जो हम कह रहे हैं कि X प्लस X 2X होता है लेकिन हम इसको होल स्कॉर में क्यों लिख लिखा इसकी वज़ा भी आपको पता चलीगी चल लभें बाद इंशाल्ला अच्छा इधर दो 5 की बावर X से 5 की बावर X क् कैंसल क्योंकि एक उपर और एक दीच है तो यहां आगया प्लस 25 और एक्वर्स्टू के बाद 126 के साथ इसको ऐसी मल्डिप्लाइंग फॉर्म में लिखा रहे हैं अब हम तमाम क्रम्स को लाफ्टर शाट पर जमा कर रहे हैं तो सबसे पहले 5 इंटू 5 की पावर X का स्कॉर यहां जाएगा उसके बाद यह 126 इंटू 5 की पावरेक जो इधर प्लस में है राइट से लेफ्ट चाइट पर आने पर माइनस में हो जाएगा और प्लस 25 आप अगर आप देखें तो यहां पर दोजोग में similarity और किपावर एक्स को एम मालने के में जाएगी और मैं इसको सिंपल अंदा से सॉल्फ कर पाएंगे तो लेट फाइब रेस टू दी पावर एक्स इसको एक्वेशन नाम देते हैं तब एक्वेशन ए में जिदर फाइट की पावर एक्स आ रहा है हम उदर अब क्या लिखने बाले हैं एम ते देखें फाइफ एम उपर क्या आ गया करते हैं तो आपको पता है प्लस का प्लैन हमारा क्या मिड्ल ट्रम को प्लस करके तोडएंगे मिड्ल ट्रम क्लस करके क्या है मिड्ल ट्रम के दो टुपड़े क्या आ गए एक 125 एम और एक वन एम के साथ बन लिखने की जरूरत नहीं हो लिखने दो कोई मसला नहीं है कोई पावद्दी नहीं लिखने में लिख सकते हैं अब बहुत यहां से साइन लगांगे प्लस के प्लान में आपको पता सेम साइन आता है तो मिड्ल ट्रम के साथ मैनस आ जाएगा अब हम दो दो को डिवाइट कर ले 5 2 जा 10 दूदर 5 पर से लगए 25 हो गया 5 5 जा 25 और M बहारे लिखने की जरूद नहीं है माइनस सान के बाद यहां से कुछ कॉमन नहीं तो 1 कॉमन आ जाएगा M प्लस माइनस माइनस और 125 जा 25 मजीद आप देख सकते हैं ब्रैकेट कॉमन आ रहा है M माइनस 25 का और क्या रहा जाएगा 5 M माइनस 1 जब दो ब्रैकेट मल्टिप्लाइंग फॉर्म में 0 के एकवल होते हैं आप दोनों को अलग अलग 0 के एकवल करते हैं तो यहां पर M की एक वैल्यू 25 के वहाँ जाकर प्लस हो जाएगा 25 आ जाएगी और M की एक और वैल्यू पहले 1 वहाँ पर जाएगा प्लस हो जाएगा और 5 वहाँ पर जाकर क्या करेगा दिवाइट करेगा मगर यह तो m की values आही है और हमें variable सवाल में x भी आगिया है हमें तो x की value लानी है तो अब x की values आने के लिए हमें इन m की values को टागे कहा पुट करना पड़ेगा equation 1 we put values of m in equation 1 अब equation 1 में सबसे पहले m की जगा 25 put करते है when m is equal to 25 तो यह देखे equation 1 में जब हम m की जगा 25 put करते हैं तो क्या शकल बनती है 5 raise to the power x is it was 2 अब हमने बता दिया कि हम m की जगा 25 रखने जा रहे है क्योंकि हम 25 आया है अब यहां x की value कैसे ले कर रहा है आप चाहिए इसको यहां पर log एपलाए करके की भी x value आ सकते हैं लेकिन जो इसका सबसे अच्छा तरीका और जो सबसे smart तरीका वो यह कि equation हमें बता दी कि अगर आप किसी तरह basis सेम करने में कामियाब हो जाता हैं अगर आप basis equal करने में कामियाब हो जाते हैं तो इसकी power को equal बाना जाएगा और अगर आप powers को equal को क्याऺं अगर पावर को इक которого बाना जाएगा यानिकि हो सकते हैं आपका em जाए eight की power, yty 64 बताओ y की क्या वैल्यू है तो आप 8 की पावर y और इदर 64 को 8 की पावर 2 लिख सकते हैं तो basis की बल कर दी मतलब पावर जिखवाल है y परस्टू 2 चीक अच्छा और ऐसा भी हो सकता है कि कभी आपको कहा जाए बताओ m की क्या वैल्यू है तो m raised to the power 4 है कि हम 16 को किसी नंबर की पावर 4 लिख सकते हैं किसकी पावर 4 16 की एकवल होता है बेलकुल 2 की पावर 4 इस बार पावर जिखवाल हो गही न मतलब बेसे जिखवाल है तो m की वैल्यू क्या आ गई 2 आगे तो यहाँ पर मुझे बता यह इधर बेस 5 है और उधर 25 है तो मैं 5 की पावर x को बराबर कर सकता हूं 5 की पावर 2 के क्योंकि 5 की पावर 2 25 की एकवल होता है तो अब आप यहाँ पर लिख सकते हैं इफ बेसे आर इकवल इफ बेसे आर इकवल देन पावर और एकवल या एक्सपोनेंट्स आर इकवल तो एक वैल्यू वह बारों को आ चुकी है और वह है टू वैन एम इकवास टू वन ओवर फाईव तो एक्वेशन मन की क्या शकल बनी फावर इस टू दी पावर एक्स इस इकवास टू एम की जगह क्या जाएगा बन ओवर फाईव अब प्रॉब्लम ही कि इदर फाईव उपर इदर फाईव नीचे है तो से बेसे का एकवल होना जरूरी नहीं है बेसे का सेम पुजीशन पर भी होना जरूरी है तो इसलिए हमें इस फावर की जाना पडएगा कि व्धावर क्या हो जाएगी माइनस वन क्योंकि नीचे प्लस दि बेसे जिवाल हो चुकिना पावर जिख बाल है तो आपसदी ऐसे क्या मानिस फान जरूरी है तो सॉलूशन सेट में हम दोनों वैल्यू जिख देंगे एक एक्स की वैल्यू है और एक एक्स की वाल्यू बाइना युट और आप चाहें तो इन जवाबात को चेक कर सकते हैं अगर आप यहां पर अभी एक्स जेगा कोई भी वैल्यू पुट करें तो लेफ्टन चाट पर भी वही आएगा जो राइगे राइगे वनवन वन वेस्ट बनाइए फाइगे 125 व हो जाएगा 125 धनर और इधार अकर आप एक से का तू कूट करें तो 2-2 क्या हो जाएगा 0 और 5 कि पाफ जीरू कि स्केवर हो जाएगा 6 जाएगा 1 यह बना 125 और रही बना याँने इतनी ह्वाद करें घ्रट फॉ बजाए कि आप एंड में पूरा एक कि स्टेप चेक कर रहे हूं बैठकर सवाल का अपना बत जाया कर रहे हूं जवाब स्मार्टली चेक कीजिएगा इंशाला मेरे आप सुम्रा गादू की नेक्स लास में और आज हिबा की बारी नहीं आपाई क्योंकि टाइम थोड़ा उपपर हो गया हुआ हुआ है